Hello traders, welcome back to our channel intraday match SEBI registered. Hope आप लोगों को काफ़ी मज़ा आ रहा होगा। आप जो हमने नए नए चेंजेस लाए हमारे चैनल के अंदर या फिर जो कॉल्स देने का तरीका हम लोगों ने चेंज किया उसकी वजह से। सबसे पहले तो जो आप लोगों की फीडबैक थी या फिर आप लोगों ने जो हमें फीडबैक दी उसके बेस पर हम लोगों ने काम किया। अब नंबर ऑफ़ कॉल्स कम कर दिए, टारगेट्स थोड़े से छोटे कर दिए जो कि ईजिली अचीवेबल हो, और जहां हमें प्राइस एक्शन दिखेगा चाहे भले मार्केट ऊपर जाए नीचे जाए हम उसी डायरेक्शन में देंगे। अगर हमारा एसएल हिट हो जाता है और दूसरी ट्रेड हमें लग रहा है कि हमारे डायरेक्शन के अपोजिट ही मार्केट जा रहा है तो हम उस साइड में शिफ्ट हो जाएंगे। तो ये कुछ चेंजेज हैं, उसकी वजह से हो सकता है आपको अब मज़ा आ रहा होगा। अगर कुछ आगे फीडबैक आएगी तो उस हिसाब से हम अपने आप को चेंज करने की कोशिश करेंगे। अब कल है निफ्टी की एक्सपायरी, तो क्या लगता है आपको जो आज सेलिंग प्रेशर आया वो कंटिन्यू रहने वाला है या फिर हम लोग एक ऊपर की ओर उड़ान भरेंगे? अगर ओवरऑल व्यू देखा जाए मार्केट को लेकर के अभी भी बुलिश है। अगर हम लोग बात करें banknifty में कहीं ना कहीं सपोर्ट लेवल पर ही क्लोज हुए और निफ्टी की भी क्लोजिंग बोल सकते हैं डे लो के पास में थोड़ा सा हम लोग क्लोज हुए हैं। और मैंने कल आपको बताया था कि अगर हम लोग banknifty के अंदर 48,500 के नीचे जाकर के क्लोज होंगे तो हम एक सेलिंग प्रेशर देख सकते हैं। अब आज रही बात बीटीएसटी ट्रेड की, बीटीएसटी ट्रेड इसलिए नहीं दिया कि थोड़ा सा कन्विक्शन कम आ रहा था, क्योंकि ऑलरेडी देखिए हम लोग छः सात सौ पॉइंट आज गिरे हुए थे banknifty के अंदर, निफ्टी में भी डेढ़ सौ से दो सौ पॉइंट की गिरावट थी। अब ओवरऑल व्यू है पॉजिटिव जाने का लॉन्ग टर्म में, तो इससे अच्छा अगर कल मार्केट देखिए नेगेटिव साइड खुल गया तो हम देखेंगे अगर बाइंग अपॉर्चुनिटी मिलेगी हम ग्रैब ग्रैब कर लेंगे, नहीं तो अगर ऊपर के थोड़ी सी प्रोबेबिलिटी अगर देखा जाए टेक्निकली या फिर मार्केट का नज़रिया देखा जाए तो वो थोड़ा सा सेलिंग साइड में था, इसलिए हमने दिया ही नहीं ट्रेड, हमने सोचा कि कल का कल देख लेंगे। चलिए अब टेक्निकल लेवल्स की बात करते हैं कि कल के लिए हमें टेक्निकल लेवल्स क्या लगते हैं या फिर कल का मार्केट कैसा रहने वाला है। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे banknifty की। banknifty की क्लोजिंग आई है 48,501, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है क्योंकि हम लोग कहीं ना कहीं सपोर्ट लेवल पर ही जाकर के क्लोज हुए हैं। ये आप देख सकते हो कल भी हमारा यही सपोर्ट लेवल था 48,500 का, तो क्लोजिंग थोड़ी सी अहम होगी। नीचे दूसरा सपोर्ट है 47,500 और बीच में एक सपोर्ट हम लोग 47,000 का साइकोलॉजिकल लेवल लेकर के चल सकते हैं। ये साइकोलॉजिकल लेवल टूटता है तो हम लोग और नीचे की सॉरी 48,000, अगर 48,000 का साइकोलॉजिकल लेवल टूट जाता है तो नीचे भी हम और आ सकते हैं 47,500। कल की ओपनिंग बहुत ही ज़्यादा अहम होने वाली है। अगर कल हम लोग नेगेटिव साइड में ओपन होते तो हम लोग सेलिंग प्रेशर और बढ़ते हुए देखेंगे, लेकिन अगर सपोर्ट के ऊपर ओपन हो जाते हैं तो फिर एक बाइंग प्रेशर भी आ सकता है। पॉसिबिलिटी दोनों है तो दोनों साइड ही हमें हमारा व्यू लेकर के चलना पड़ेगा कल के दिन में। ऊपर रेजिस्टेंस कहाँ पर, रेजिस्टेंस भी काफ़ी दूर है 49,974, ये रेजिस्टेंस का काम करेगा। और एक साइकोलॉजिकल लेवल लेना है तो हम लोग 49,000 का लेकर के चलेंगे कि भाई अगर किसी को सेलिंग करनी है तो स्टॉप लॉस ऐसा तो है नहीं अड़तालीस पाँच सौ के आसपास हम सेलिंग करेंगे, उनचास नौ सौ चौहत्तर का स्टॉप स्टॉप लॉस लगाएंगे तो 500 पॉइंट्स ऊपर 49,000 कहीं ना कहीं हमारे लिए एक रेजिस्टेंस का या फिर एक स्टॉप लॉस का काम करेगा जो भी बाय सेलिंग साइड में जाना चाहता है। बाइंग साइड में जाना चाहता है कंफर्मेशन जब भी मिलेगा 48,500 के नीचे जाकर के सस्टेन करे। अब आज क्या हुआ, गया नीचे लेकिन सस्टेन नहीं किया, तो एक ये चीज़ है कहीं ना कहीं एक दिक्कत दिखाई दे रही है। हो सकता है कल बाइंग प्रेशर मिल जाए हमें देखने को। अब हम लोग बात करेंगे निफ्टी की। निफ्टी क्या लगता है हमें? निफ्टी की कल एक्सपायरी भी है तो थोड़ा सा जैसे आज banknifty ने प्रीमियम्स बहुत ज़्यादा खाए, <coughs> सॉरी गाइस, प्रीमियम इतना ज़्यादा डिके हुआ कि हमने दो कॉल दिया था, एक में 55 वाला या 60 वाला प्रीमियम हमारा चला गया था 170 172 के आसपास चला गया था, और दूसरा प्रीमियम हमने 32 से दिया था 52 अराउंड गया था और फिर वो वापस से डिके हो गया था। आ, तो वही चीज़ है। अब निफ्टी की हम लोग बात करेंगे तो थोड़ा सा एक्सपायरी इंटरेस्टिंग हो सकती है, हो सकता है हम बड़ा गैप अप बड़ा गैप डाउन से खुल जाए और वहाँ पर जाकर के मार्केट सस्टेन करें, तो देख लेंगे, मोमेंटम होगा तो ही हम लोग हीरो जीरो ट्रेड करेंगे, नहीं तो अवॉइड करके चलेंगे। banknifty में हम लोग ट्रेड कर लेंगे, ऐसा ज़रूरी नहीं कि निफ्टी में ट्रेड करें। निफ्टी की क्लोजिंग हुई है twenty two thousand seven zero four, twenty two thousand seven zero four की क्लोजिंग है। नीचे सपोर्ट वही अभी भी हमारा बना हुआ है 22,500 का। जब तक ये सेफ है तब तक हम लोग बाय ऑन डिप्स की स्ट्रेटेजी भी अपना सकते हैं। दूसरा हमें सपोर्ट मिल रहा है 22,300 पर, और तीसरा तो नीचे 22,000 के लेवल, जो कि हमें अभी के हिसाब से तो थोड़े से मुश्किल लग रहे हैं, तो बोल सकते हैं कहीं ना कहीं दूर है। ऊपर रेजिस्टेंस का जो पहले 22,800 सपोर्ट का काम कर रहा था वो कहीं ना कहीं हमारे लिए रेजिस्टेंस का काम करेगा। अगर कल समझो फ्लैट खुलते या फिर थोड़ा सा हम लोग पॉजिटिव साइड खुल जाते हैं तो फिर हम लोग 22,800 का एक स्टॉप लॉस लगा करके ट्रेड करेंगे सेलिंग साइड में।
नमस्कार दोस्तों।
बाइंग साइड में तो हमारे पास 22,500 का लेवल है और 22,300 का। ऊपर टॉप रेजिस्टेंस क्या 23,110 जो कि ऑल टाइम हाई है, ये अगर ब्रीच करता है तो हो सकता है 23,500, 23,800 के लेवल्स भी हमें देखने को मिले। तो ब्रॉडर रेंज आपको समझ में आ गई। फिलहाल अभी रेंज है ना हमें थोड़ी सी बड़ी ही लेकर के चलनी पड़ेगी, छोटी रेंज में हम लोग ट्रेड नहीं करने वाले। क्यों? क्योंकि छोटे छोटे स्टॉप लॉसेस ईजिली हिट हो जाएंगे। 500-700 पॉइंट का मूवमेंट आना या फिर बहुत सारे, अब क्या होगा आपको कल के बाद से, कल थर्सडे है फ्राइडे, फिर अगले वीक में तो आपको बहुत सारे फ्री ट्रेड्स भी मिलेंगे। लाइक आपने 48,000 पर ट्रेड करके रखा है, एकदम से banknifty 47,000 चला जाएगा और ऊपर आपको एक दूसरे झटके में 48,300 भी दिखाई देगा। तो ऐसे टाइम पे स्टॉप लॉसेस आपको आपके माइंड में लगा करके रखना है, या फिर स्टॉप लॉस लगाओ तो बहुत ही छोटा स्टॉप लॉस लगाना है कि भाई अगर ट्रिगर हुआ है एकदम से तो ऐसा नहीं आपके हज़ार ग्यारह सौ पॉइंट जाए, आपके जाए सौ डेढ़ सौ दो सौ पॉइंट। मतलब समझो banknifty में आपने कोई भी प्रीमियम लिया, चार सौ रुपये का प्रीमियम लिया, या फ्यूचर्स में ट्रेड कर रहे हो, अड़तालीस हज़ार पाँच सौ चल रहा है और आपको पता आपका स्टॉप लॉस अड़तालीस है, अड़तालीस हज़ार हमें नहीं लगाना, हमें लगाना अड़तालीस हज़ार तीन सौ या अड़तालीस हज़ार तीन सौ पचास। सौ डेढ़ सौ पॉइंट का हम नुकसान झेल लेंगे। लेकिन अगर कोई फ्री ट्रेड हुआ जिसमें हज़ार बारह सौ पॉइंट की नीचे की साइड डाउन साइड मिली तो उस टाइम पर आपके हो सकता है आरएमएस टीम आपकी पोजीशन कट कर दे, क्योंकि जब भी आपका समझो आप अगर आप लिवरेज ट्रेडिंग कर रहे हो तो वहाँ पर फंस जाते हो। तो बेटर ये स्टॉप लॉस एकदम छोटा लगा, एक दो बार ट्रिगर हो गया तो ठीक है, नहीं तो फिर आपको ट्रेड करना है कम क्वांटिटी से, आ, क्योंकि क्वांटिटी ज़्यादा रहेगी बड़े लॉस होने के चांसेस है। लिवरेज ट्रेडिंग थोड़े दिन के लिए अवॉइड कर दीजिए जब तक विक्स हमारा वापस से नीचे नहीं आ जाता है, क्योंकि आने वाले समय में हम लोग तीस बत्तीस का भाव भी विक्स के अंदर देख लेंगे तो वहाँ पर वॉलेटिलिटी बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाएगी। होप आप लोगों को ये वीडियो में काफ़ी ज़्यादा मज़ा आया होगा और कल मिलेंगे एक और नए ऐसे वीडियो के साथ जिसमें हम लोग बात करेंगे कि कल की निफ्टी की एक्सपायरी कैसी रही और उसके साथ साथ में आगे हमें जो sensex की एक्सपायरी आएगी उसमें हमें क्या करना है। तो चैनल को जल्दी से फॉलो कर लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कर दीजिए। Thank you guys.